हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं twenty ninth of May Nifty as well as bank Nifty में हम कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और इम्पोर्टेंट फोकस रहेगा हमारे लिए bank nifty. कल यहाँ पे इसका मंथली एक्सपायरी है, डेफिनेटली एक्सपेक्टेड है कि क्या मार्केट यहाँ पे ट्रेंडिंग में होगा या मार्केट साइडवे चला जाएगा, क्या यहाँ पे जीरो टू ज़ीरो अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है या नहीं, इसके बारे में इन डिटेल में डिस्कस करेंगे विद द logic. Video शुरू करने से पहले डिस्कस करेंगे कल हमने आपके साथ यहाँ पे मार्केट में क्या डिस्कस किया था, मार्केट ने यहाँ पे किस तरह रिएक्ट किया। देखिए हमने देखा था कल ऑलमोस्ट ये वाला जो जोन है इसमें हमारे लिए मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे साइडवेज हो सकता है क्योंकि बहुत बड़ा फ्लक्चुएशन किया मार्केट ने। तो डेफिनेटली जब तक मार्केट लेवल्स क्लियर नहीं करेगा तब तक यहाँ पे अच्छा मोमेंटम एक्सपेक्ट करना गलती होगी। एंड डेफिनेटली मार्केट ने इसको प्रूव भी किया, ऑलमोस्ट मार्केट यहाँ पे साइडवेज ही है। डेफिनेटली एक नेगेटिव प्रेशर मार्केट में दिखा है, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखते हो प्रीमियम दोनों तरफ के यहाँ पे आपको डीके होते हुए दिखाई देंगे। ठीक है, आप देखिए निफ्टी में हो bank nifty में ऑलमोस्ट सेम किया था। फिर निफ्टी में हमने डिस्कस किया था कि अगर फिर निफ्टी में रेंज बनेगी तो डेफिनेटली जीरो टू जीरो बन सकता है। जो रेंज में एक्सपेक्ट कर रहा था ट्वेंटी थाउजेंड से लेके twenty one thousand nine hundred, वो ना करते हुए मार्केट ने ट्वेंटी थाउजेंड के आजू बाजू ही यहाँ पे एक पैटर्न बनाना शुरू कर दिया। तो जब कुछ अलग दिखता है डेफिनेटली फिर मैं आपको अगर अच्छा दिखता होगा तो मैं टेलीग्राम के ऊपर आपको अपडेट कर दूंगा। तो इस तरह से कुछ ट्रायंगल पैटर्न बनाया था मार्केट ने और मैंने कहा था कि यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास होल्ड कर रहा है। जब एक स्पेसिफिक लेवल दिए थे अगर उसको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा तो मोमेंटम मिल सकता है, जीरो टू जीरो यहाँ पे बन सकता है। तो डेफिनेटली फिर निफ्टी ने किया, रफली मेरे ख्याल से ट्वेंटी टू के आसपास का यहाँ पे ब्रेकआउट मिला था। मेरा परचेस थोड़ा सा हायर साइड पे था ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास, बट ट्वेंटी टू के आसपास से ब्रेकआउट आया था and that move till forty five के आसपास तक यहाँ पे मोमेंटम दिया। और काफ़ी टाइम दिया मार्केट ने, ऐसे नहीं कि अचानक से चला गया, काफ़ी टाइम दिया मार्केट ने मोमेंटम ट्रैक करने के लिए। इवन मैंने रिस्की ट्रेडर्स के हिसाब से और सेफ ट्रेडर के, के हिसाब से दोनों की तरफ से लेवल दिए थे और अपडेट भी किया था कि कहाँ पर मोमेंटम मिल सकता है। ठीक है, तो मोर देन मेरे ख्याल से हंड्रेड परसेंट रिटर्न वहाँ पे हमें देखने मिला। लेकिन अगर आप इंडिया विक्स की बात करते हो, इतना अच्छा बढ़ चुका है, तो ये हंड्रेड परसेंट का return is not what we expect from the zero to zero. हमें चाहिए पाँच सौ छः सौ हज़ार इस तरह का मोमेंटम अगर मिलता है तब बोल सकते हैं कि हाँ बाबा एक ट्रेंडिंग मार्केट है, एक जीरो टू जीरो अच्छा खासा बन चुका है। क्योंकि looking at the VIX market ने डेफिनेटली बड़ा मोमेंटम यहाँ पे करना चाहिए। ठीक है, तो ये डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट गया, लेकिन इसमें मैंने प्रॉफिट मेरा कंप्लीटली जीरो है, कुछ भी प्रॉफिट नहीं निकाला। हालांकि मुझे यहाँ पे थोड़ा टैक्स या फिर मेरे ख्याल से आ, कुछ हज़ार का लॉस ही हुआ रहेगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट मूवमेंट होने के बाद भी मैंने इसको निकाला नहीं था, क्योंकि टारगेट मेरा यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा था। डेफिनेटली वो सेम एक्सपेक्टेशन मैं कल bank nifty से रखूंगा और उसके बाद यहाँ पे निफ्टी से रखूंगा। पैटर्न बनेगा, सेटअप बनेगा तभी मैं ट्रेड लूंगा, ऐसा नहीं कि बस डेली करना है जीरो टू जीरो तो कर दूंगा, नहीं, सेटअप बनता है तभी यहाँ पे ट्रेड बनेगा। और ऐसा ही अगर कल कुछ बनता है मैं डेफिनेटली आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करना चाहूँगा, और अगर आपको ज्वाइन करना है टेलीग्राम तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आते हैं मेन टॉपिक के ऊपर, कल bank nifty हम यहाँ पे किस तरह ट्रेड करेंगे। देखिए ये हो गया फर्स्ट टच, जहाँ पे मार्केट ने एक गैप अप खोलता खोला था, फिर ये सेकंड टच हो गया और मार्केट ने ऑलमोस्ट ये थर्ड टच, और अगर आप बोलो ये अगर आपको नहीं पकड़ना तो ये एटलीस्ट हो जाएगा थर्ड टच। तो बार बार एक लेवल के ऊपर मार्केट ने रिएक्ट किया और टोटल यहाँ पे हमें थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर दिख रहा है। तो कल अगर मार्केट इस जोन के आसपास कहीं पे भी खुलता है, रफली आप बोलो ये 100-200 जो पॉइंट है, ये वाला जो रेंज है, इसके आसपास अगर कहीं पे bank nifty खुलता है और फिर यहाँ पे ये डाउन साइड आएगा तो ये आराम से यहाँ पे गैप फिलम के लिए मार्केट नीचे आ सकता है, विच इज रफली 100 टू 150 पॉइंट्स एक आराम से हमें यहाँ पे फॉल देखने मिल सकता है। ठीक है, तो उसके लिए हम यहाँ पे कल थोड़ा सा ट्रेडिंग देखेंगे। अगर मॉर्निंग में ही यहाँ पे एक जीरो टू जीरो बनने की चांस है bank nifty में, लेकिन स्पेसिफिकली मार्केट वैसा खुलेगा तो ही वो मोमेंटम मिल सकता है। अगर मार्केट आड़ा टेढ़ा खुलेगा तो डेफिनेटली फिर उस केस में हमें थोड़ा और वेट करना पड़ सकता है। तो काफ़ी सिंपल रहेगा, फ्लैट खुलता है, इस जोन के आसपास कहीं खुलता है, थोड़ा रुकने के बाद अगर ब्रेकडाउन करने की ट्राई करेगा तो मोस्टली ये गैप फिल करने के लिए मार्केट आ सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पे 49,000 का राउंड फिगर भी है, तो यहाँ तक हम डेफिनेटली थोड़ा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट एक वोलाटाइल टू फास्ट मूव दिखा दिया हमें डाउन साइड की तरफ, जिसकी वजह से छोटे प्रीमियम अच्छी तरह से स्पाइक हो सके। ये हुआ फर्स्ट मॉर्निंग का मोमेंटम। उसके बाद अगर देखिए मार्केट यही 48,800 के बाद सपोर्ट लेते फिर से ऊपर आ सकता है। That is something what we call as trap trading. मतलब मॉर्निंग में मार्केट यहाँ पे दिखाएगा कि फॉल हो रहा है, लेकिन गैप फिल करेगा, सपोर्ट फाइंड आउट करेगा, फिर यहाँ पे ये सपोर्ट लेते हुए अपर साइड फिर से रैली कंटिन्यू कर सकता है, क्योंकि ये बाइंग मोमेंटम है। इस तरह से मार्केट रुका है, फ्लैग एंड पोल के हिसाब से मार्केट को फिर से ऊपर जाना चाहिए। तो अगर वैसा होगा और मार्केट अगर रिवर्सल करता है तो 49,200 हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। नीचे गया मार्केट, फिर ऊपर आने लगा, इस जोन के आसपास कहीं पे भी रेंज बना के ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ पे हम बाइंग के हिसाब से मार्केट को देख सकते हैं। उस केस में 49,330 टू 50 एंड उसके बाद 49,500, ये दो टारगेट हमारे लिए रहेंगे bank nifty में ऑन द हायर साइड. जिन लोगों को प्राइस अच्छे से समझता है डेफिनेटली वो इसी जोन के आसपास भी मार्केट को मे भी पकड़ पाए, लेकिन सेफ्टी के लिए आपको बोल रहा हूँ कंफर्मेशन आपको 49,200 लेवल के ऊपर ही मिलेगा। ये हो गया अगर मार्केट ट्रैप करते ऊपर आता है आफ्टर गोइंग डाउन। ठीक है, अगर लेट से मार्केट खुलते ही यहाँ पे अपर साइड जाने की कोशिश करता है, उस केस में हमें वेट करना पड़ेगा 49,300। उस केस में 49,200 पे हम अर्ली एंट्री नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पे कोई ट्रैप नहीं हो रहा। मार्केट ने लास्ट स्विंग यहाँ पे बनाया था, तो जब तक मार्केट इस स्विंग को निकालेगा नहीं तब तक हम यहाँ पे बायर्स कॉन्फिडेंट है या फिर बायर्स यहाँ पे मार्केट को ऊपर ले जा रहे हैं, ये हमारे लिए कंफर्मेशन नहीं होगा, तो इसलिए हमें यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। ठीक है, थर्ड थिंग, अगर मार्केट लेट से बहुत बड़ा गैप अप खुलता है तो डेफिनेटली 49,500 का लेवल होगा। गैप अप खुलने के बाद चांसेस है कि मार्केट ने ये जो सेलर्स इनको ट्रैप किया है ऑलरेडी, डेफिनेटली मार्केट यहाँ पे अपर साइड मोमेंटम कर सकता है, तो उस केस में बाइंग का व्यू रहेगा। लेकिन अगर मार्केट गैप डाउन खुलेगा तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि क्या मार्केट फिर से यहाँ पे 48,000 पे सपोर्ट लेगा या ब्रेकडाउन करेगा। तो ईजी है, गैप डाउन कहाँ खुलता है, कितना बड़ा खुलता है वो हमें देखना पड़ेगा।
48,800 के लेवल के ऊपर है तो हमारे लिए मार्केट फिर भी यहाँ पे थोड़ा हल्का फुल्का क्यों ना पॉजिटिव ही रहेगा। लेकिन अगर 48,800 के नीचे ट्रेड करने लगता है तो ही हम यहाँ पे नेगेटिव मार्केट सेंटीमेंट मानेंगे। एंड उस केस में 48,600 हमारा टारगेट होगा। And second target will be ये काफी जो बड़ा है 48,200। लेकिन लुकिंग एट द सेंटिमेंट्स के मार्केट यहाँ पे इलेक्शन का रिजल्ट का बेसिकली अभी थोड़ा सा वेट कर सकता है क्योंकि मोमेंटम दिखा है, अब थोड़ा टाइम पास करेगा और फिर नेक्स्ट कुछ इवेंट या फिर कुछ न्यूज़ इंपैक्ट आएगा तब मार्केट मोमेंटम कर सकता है। तो जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक मार्केट को गिरना तो नहीं चाहिए टेक्निकली, बट नॉट टेक्निकली आप, आप बोल सकते हो सॉर्ट ऑफ सेंटीमेंट के हिसाब से, बट कुछ भी हो सकता है। तो हमें बस रेडी रहना है, लेवल से अगर ट्रिगर होते उसके लेवल के हिसाब से हमें सेटअप मिलेगा तो ट्रेड रख देना है, फिर जो होगा होगा वो मार्केट को होगा, टारगेट होगा या फिर स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। तो bank nifty में यहाँ पे कल मोमेंटम थोड़ा सा एक्सपेक्ट करेंगे, लेकिन अगर मार्केट इसी जोन के आसपास ट्रेड कर लेता है तो हो सकता है मार्केट फिर से साइड में चला जाए, ठीक है, क्योंकि सभी लोग का एक्सपेक्टेशन है और मार्केट ऑलरेडी मोमेंटम कर चुका है, तो थोड़ा टाइम पास करते हो और मार्केट यहाँ पे प्रीमियम डीके कर दे, क्योंकि यहाँ पे कॉल राइटिंग हो चुकी है और यहाँ पे पुट राइटिंग अभी ऑलरेडी हो चुकी है, तो मार्केट इसके नीचे सस्टेन करेगा तभी मोमेंटम दिखाएगा या फिर इसके ऊपर जाएगा तभी मोमेंटम दिखाएगा। इसके बीच में हम बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे एटलीस्ट, तो हम छोटा मोटा ट्रेड लेके थोड़ा मोटा बीस चालीस साठ पॉइंट लेके निकल सकते हैं मार्केट से, ठीक है। आप बात करते हैं थोड़ी सी निफ्टी के बारे में। देखिए निफ्टी में भी ऑलमोस्ट सेम चीज़ है, एक अच्छा खासा मोमेंटम के बाद यहाँ पे यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाते हुए आ रहा है, राइट। हो सकता है इसका ब्रेकआउट दिखाते हुए मार्केट यहाँ से फिर से एक बाइंग मोमेंटम कंटिन्यू कर दे। अगर वैसा है तो मार्केट को इसी जोन के आसपास खुल के forty sorry twenty two thousand nine fifty का ऊपर यहाँ पे ब्रेकआउट करना पड़ेगा। उस ब्रेकआउट के बाद ट्वेंटी थाउजेंड एक स्मॉल रिजेक्शन है, लेकिन मार्केट ने ऑलरेडी यहाँ पे ऑलरेडी टेस्ट कर चुका है, तो इस केस में रुकना नहीं चाहिए। मार्केट ने यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी एंड उसके बाद जो ऑल टाइम हाई इसका ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड, इसको यहाँ पे टारगेट निफ्टी ने कर देना चाहिए। अगर लेट से ये फ्लैट खुलते नीचे आता है तो जैसे यहाँ पे bank nifty में गैप अप गैप डाउन था या फिर एक गैप क्रिएटेड था, not gap down sorry gap up था, तो गैप था, तो वो गैप फिलअप करने के लिए bank nifty आ रहा था, लेकिन ऐसे यहाँ पे कोई गैप नहीं है, तो निफ्टी को डाउन साइड आ सकता है, लेकिन कितना स्पीड से आएगा, कितना मोमेंटम के साथ आएगा, ये क्वेश्चनेबल है, क्योंकि इसके लिए कोई टारगेट नहीं, कोई लेवल नहीं जिसको जो वो जाके अचीव करे। फॉर एग्जाम्पल bank nifty में यहाँ पे आपको गैप दिख रहा है, तो ये गैप फिलअप करने के लिए इसके पास एक रीजन है, अगर गिरता है तो वहां तक गिरना है, या फिर एक राउंड फिगर है फोर्टी नाइन थाउजेंड। वैसे अगर आप देखते हो इन केस ऑफ निफ्टी तो वो आपको नहीं मिलेगा, निफ्टी में आपको वहां पे एग्जैक्टली ऐसा कुछ लेवल नहीं मिलेगा। तो निफ्टी में अगर हम ब्रेकआउट या सपोर्ट रेजिस्टेंस इस हिसाब से अगर देखते हैं मार्केट को, तो आपको दिखेगा कि मार्केट यहाँ पे कुछ टाइम होल्ड करने के बाद ब्रेकआउट किया था। फॉर that reason इस रेंज से अगर नीचे निकलता है, फिर उसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड एक सपोर्ट होना चाहिए, क्योंकि मार्केट ने यहीं पे एक रेंज क्रिएट किया था, और अगर वहां पे सपोर्ट नहीं लेता है तो twenty two thousand seven hundred will be the target for the Nifty on the lower side. तो निफ्टी में डाउन साइड ट्रेड करने के लिए थोड़ा कंफ्यूजन जरूर होगा, बाइंग की तरफ थोड़ा कंफ्यूजन कम रहेगा, क्योंकि यहाँ पे सिंपल आपको ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिल सकता है, रेंज का ब्रेकआउट मिल सकता है, या फिर आपको स्विंग का ब्रेकआउट मिल सकता है। तो काफी सारे रीजन है बाइंग की तरफ इजीली ट्रेड रखने के लिए।
सेलिंग की तरफ थोड़ा कंफ्यूजन डेफिनेटली मार्केट क्रिएट कर सकता है, लेकिन that is not applicable in bank Nifty. Bank Nifty में आपको दोनों तरफ एक अच्छा खासा मोमेंटम मिल सकता है। बस bank nifty इस जोन के अंदर फंसना नहीं चाहिए। अगर इसके जोन के अंदर फंसेगा तो मार्केट थोड़ा साइडवेज वोलाटाइल ये सारी चीजें करेगा और फिर बाद में एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कर सकता है, जहां पे हमें हीरो टू जीरो का मौका मिल सकता है। तो अगर ऐसा कुछ होगा डेफिनेटली मैं टेलीग्राम के ऊपर आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो अगर वीडियो समझता है, अच्छा लगता है, make sure to like it. आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.